किसी से कर्ज न लेना पड़े, किसी के आगे हाथ न फैलाना पड़े, गरीब के स्वाभिमान को हम समझते हैं।
जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने। दोस्तों मोदी सरकार चाहती है कि देश में अब किसी को भी कर्जा ना लेना पड़े, इसलिए दोस्तों आज एक नई लोन योजना शुरू कर दी है। अगर आपको पैसों की जरूरत है तो इस योजना के माध्यम से सिर्फ आधार कार्ड से 10 लाख रुपए का लोन मिलेगा, जिस पर दोस्तों सरकार 50% की सब्सिडी भी देगी। मान लीजिए कि दोस्तों आप इस योजना के माध्यम से 5 लाख रुपए का लोन लेते हैं तो आपको 5 साल बाद में वापस केवल 2.5 लाख रुपए करने होंगे। 2.5 लाख रुपए सरकार आपका जो है माफ कर देगी। और दोस्तों मोदी सरकार ने इस योजना को शुरू करते हुए एक लक्ष्य रखा है कि लोगों को सिर्फ आधार कार्ड पर लोन दिया जाए। आपने दोस्तों देखा होगा कि भारत में कई ऐसे बैंक हैं, कई लोन संस्थाएं हैं जिनसे लोन तो मिलता है, लेकिन उन पर जो है कई सारे डॉक्यूमेंट लगते हैं और लंबी लंबी फाइलें भरनी पड़ती है, कई यहाँ पर दौड़ भाग करनी पड़ती है। लेकिन दोस्तों सरकार जो है इस योजना से बिना पैन कार्ड के और बिना लंबी लंबे फाइलें भरे हुए सिर्फ छोटा सा फॉर्म भरने पर आपको जो है लोन ट्रांसफर कर देगी। और दोस्तों इस नई योजना से लोन लेने पर आपके लोन की पूरी गारंटी सरकार खुद लेगी। अगर दोस्तों आप लोग महिला है, स्टूडेंट है, पढ़ते हैं, पढ़ाई के लिए लोन लेना चाहते हैं, या फिर आप लोग किसान हैं, खेती का कोई भी कार्य है जिसके लिए लोन लेना चाहते हैं, या फिर दोस्तों कार लोन हो गया, होम लोन हो गया, गोल्ड लोन हो गया, हर प्रकार के जो लोन है वो आपको यहां से मिलेगा। तो साथियों अगर आप भी सच में लोन लेना चाहते हैं तो मोदी सरकार की ये योजना बिल्कुल नई है, इसलिए दोस्तों आप लोग तुरंत जो है अप्लाई कर दीजिएगा। और आप जानते हैं कि नई योजना से हाथों हाथ जो है लोन मिल जाता है। तो साथियों किस प्रकार से आपको कौन सा फॉर्म भरना होगा और दोस्तों कौन कौन सी छोटी मोटी शर्तें हैं, इसकी पूरी जानकारी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर लोन लेने के लिए आधार कार्ड को ऑनलाइन सही तरीके से अपलोड करना होगा। किस प्रकार से आपको मोबाइल में आधार कार्ड की फोटो वगैरह लेनी होगी, ये ए टू जेड जानकारी आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा। इसलिए दोस्तों आप लोग वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। लेकिन साथियों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा और बाकी आपसे कोई भी जो है लोन जानकारी बताने की फीस वगैरह नहीं मांगूंगा। मैं आपसे इतना ही मांगूंगा कि आप लोग प्लीज वीडियो को छोटा सा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बाद में कमेंट करके तुरंत बता दीजिए कि साथियों आपको कितने रुपए का लोन चाहिए और आपको लोन क्यों चाहिए, साथ ही आपका राज्य कौन सा है। अगर आप इतना लंबे लंबा कमेंट करते हैं तो देखिए आपको जो है लोन लेने में बहुत ही ज्यादा हेल्प होगी और मुझे भी जो है आपकी मदद करने में थोड़ी ज्यादा हेल्प हो जाएगी। तो साथियों यहां पर आप देख सकते हैं कि हम लोग नई योजना के पोर्टल पर आ चुके हैं। यहीं आपको ऑनलाइन आवेदन करने के साथ साथ आधार कार्ड को भी अपलोड करना होगा। तो दोस्तों आज हम जिस योजना से लोन लेंगे उस योजना का नाम है पीएम लोन दाता योजना। उसके नीचे देख सकते हैं, अगर आपको पैसों की जरूरत है और आप लोन लेने की सोच रहे हैं तो सरकार ने सिर्फ Adhar Card Se loan देने के लिए एक नई योजना देश में लागू कर दी है। जी हां दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी है। और उसके नीचे अगर हम योजना की मुख्य विशेषता के बारे में जानते हैं तो पहली विशेषता यह है कि सिर्फ आधार कार्ड से लोन दिया जाता है। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया कि आपको इस योजना से लोन लेने के लिए कोई पैन कार्ड की जरूरत नहीं पड़ेगी और आधार कार्ड के सिवाय कोई और डॉक्यूमेंट आपसे नहीं मांगा जाएगा। और उसके नीचे अगर हम जो है दूसरी विशेषताएं के बारे में बात करते हैं तो लोन हर कोई बिना बैंक जाए ले सकता है। इस योजना से अगर आप महिला है, पुरुष है, स्टूडेंट है, किसान है, बुजुर्ग है, आपको किसी भी प्रकार के पैसों की जरूरत है तो आप लोग जो है लोन ले पाएंगे। और लोन लेने के लिए या फिर किसी और काम से भी एक बार भी बैंक दोस्तों आपको नहीं जाना होगा। सरकार जो है ऑनलाइन आपके बैंक खाते में अमाउंट ट्रांसफर कर देगी। अगर तीसरी विशेषता के बारे में बात करते हैं तो इस लोन पर सरकार आपको पूरी 50% यानी कि 50% की सब्सिडी भी देगी। यानी कि दोस्तों आज तक ये सबसे बड़ी योजना है। आज से पहले आपने भी सरकार की कई सारी योजनाएं देखी होगी जिसमें आपको किसी में 7% की सब्सिडी और किसी योजना में 35% की सब्सिडी, तो किसी योजना में 25% की सब्सिडी, लेकिन ये जो है आज तक की सबसे ज्यादा जो है सब्सिडी देने वाली योजना है। इसमें पूरी 50% की सब्सिडी मिलती है। इस योजना से कितना लोन मिलेगा वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मान लीजिए कि आप लोग 10 लाख रुपए का लोन लेते हैं तो पूरा आधा जो है आपका लोन माफ हो जाएगा। उसके बाद में अगली विशेषता के बारे में बात करते हैं तो लोन 24 घंटों में बैंक खाते में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। हाँ दोस्तों, कई बार आप लोग अगर और कहीं से लोन लेते हैं तो वहां पर लोन का फॉर्म जाता है और फिर सबमिट होता है, फिर रिव्यू में चला जाता है। इस प्रकार से पूरे 10 दिन लग जाते हैं और किसी किसी संस्था या फिर बैंक में तो महीना भी लग सकता है लोन ट्रांसफर होने में। लेकिन इस योजना के माध्यम से पूरे 24 घंटों के अंदर आपका पैसा ट्रांसफर कर दिया जाएगा। उसके नीचे अगर हम जो है अगली एक और विशेषता के बारे में बात करते हैं तो लोन लेने पर कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं देनी होगी। फॉर्म भरने के लिए भी कोई फीस नहीं मांगेगा और ना तो कोई फॉर्म की फीस मांगेगा, किसी प्रकार के अलग से पैसे आपको नहीं देने होंगे। उसके बाद में दोस्तों अगर हम जानते हैं कि आखिरकार में इस योजना से कितने रुपए का लोन मिलेगा, दोस्तों यहाँ पर देखिए सरकार की इस योजना में करीबन 3 अलग अलग चरणों में जो है लोन दिया जाता है और वो चरण निम्न है, यानी कि नीचे आप देख सकते हैं पूरे चरण बताए गए हैं। अगर प्रथम चरण की बात करते हैं तो इसमें क्या है कि आपको 1 लाख रुपए तक लोन मिलेगा। 1 रुपए से लेकर 1 लाख तक लोन इसमें जो है आपको दिया जाएगा। ये लोन दोस्तों 2 साल के लिए होगा। 2 साल बाद में आपको 1 लाख रुपए का लोन वापस करना होगा। बाद में अगर दूसरे चरण की बात करते हैं तो इसमें 5 लाख तक लोन दिया जाएगा, यानी कि 1 लाख रुपए से लेकर 5 लाख तक लोन जो है आपको दूसरे चरण में दिया जाएगा और ये लोन 4 साल के लिए होगा। और बाद में अगर जो है लास्ट चरण यानी कि तीसरे चरण की बात करते हैं तो इसमें 10 लाख रुपए तक लोन दिया जाता है और इसमें 5 साल के लिए आपको जो है यहाँ पर लोन दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों हाईएस्ट इसमें 10 लाख तक लोन जो है आपको मिल सकता है, 10 लाख से अधिक जो है इसमें लोन नहीं मिलेगा। दोस्तों इसके अलावा एक और बड़ी खुशी की बात की अगर बात करते हैं तो साथियों ये जो आप लोन लेते हैं ये वापस चुकाने के टाइम अगर आपके पास में एक साथ पूरे पैसे नहीं होते हैं तो क्या है कि आप लोग छोटी छोटी ईएमआई के जरिए भी सरकार को लोन लौटा सकते हैं। यानी कि आप लोग महीने की किस्त करवा सकते हैं और महीने महीने आपकी जो किस्त है वो खाते में से कट जाएगी, या फिर दोस्तों आप लोग महीने महीने किस्त के रूप में सरकार को पैसा वापस दे सकते हैं और आधे पैसे आपको वापस देने होंगे। उसके नीचे एक नोट दिया गया है, मतलब कि कुछ खास इंपॉर्टेंट जानकारी है। दोस्तों एससी एसटी और महिलाओं को लोन में 2 साल की अवधि और मिलेगी। जी हां दोस्तों, अगर आप एससी एससी S C S T category से है या फिर आप लोग महिला है किसी भी कैटेगरी, तो दोस्तों आपको जो है दो साल की अवधि और मिलेगी। मान लीजिए कि आप लोग दस लाख का लोन लेते हैं और ये वैसे तो पांच साल की अवधि इसमें मिल रही है, लेकिन अगर आप ये जो है स्पेशल कैटेगरी से या फिर आप लोग जो है महिला है तो आपको दो साल और ऐड करने होंगे, यानी कि दस लाख का लोन आपको सात साल के लिए मिल रहा है। दोस्तों सात साल बहुत ज्यादा होते हैं, इसलिए बहुत अच्छी योजना है। उसके नीचे अगर हम बात करते हैं जरूरी दस्तावेज की कि भाई योजना में अप्लाई करने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, तो पहला डॉक्यूमेंट है आधार कार्ड, दूसरा है बैंक खाता। दोस्तों बैंक खाता होना बहुत जरूरी है और आधार कार्ड तो होना ही चाहिए। उसके बाद में जो आपका बैंक खाता है वो अगर नया खुला हुआ है तो उसकी पहले तो आपको पासबुक लानी होगी, वरना पासबुक तो हर किसी के पास में होती ही है। बाद में दोस्तों दो पासपोर्ट साइज फोटो आपके पास में होने चाहिए, अगर नहीं है तो आप लोग जो है यहाँ पर ला सकते हैं, पढ़वा सकते हैं या फिर जो भी करवा सकते हैं। उसके बाद में दो साल का बैंक का स्टेटमेंट होना चाहिए, बैंक की रिपोर्ट होनी चाहिए कि भाई आपने दो साल में कितने रुपए भेजे हैं, किसको इसको पैसे भेजे हैं, तो ये सब दोस्तों बैंक की दो साल की रिपोर्ट आपको जरूरी होगी, चाहिए होगी। उसके नीचे बात करते हैं कि दोस्तों कौन कौन लोन ले पाएगा इस योजना में, कौन कौन आवेदन कर पाएगा, तो इसकी बात करते हैं तो इस योजना से महिला, पुरुष, स्टूडेंट, बेरोजगार, अनपढ़, बुजुर्ग सभी लोग लोन ले पाएंगे। और लेकिन आपको योजना की सारी शर्तें और नियमों की आपको पालना करनी होगी। जो भी दोस्तों योजना है और जिनकी जो भी शर्तें नियम है सभी दोस्तों आपको पहले तो जानना होगा और पूरी पालन करनी होगी, बाद में ही आपको अप्लाई करना होगा। दोस्तों ये शर्तें बहुत बेसिक है, हर आम आदमी इन शर्तों को आसानी से मान पाएगा। उसके नीचे दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि आवेदन कैसे करें, तो सरकार की इस योजना से लोन लेने के लिए आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको जो योजना से जुड़े सभी जरूरी दस्तावेज आपके पास में होने चाहिए। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको ऊपर जो दस्तावेज बताए, डॉक्यूमेंट बताए, वो सारे डॉक्यूमेंट आपके पास में अवेलेबल होने चाहिए और बाद में आप लोग मोबाइल फोन से ही ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। और उसके नीचे एक और जरूरी जानकारी है, अभी तक इस योजना का सिर्फ ऐलान हुआ है। दोस्तों अभी तक जो है सरकार ने इस योजना का सिर्फ ऐलान किया है और आवेदन फॉर्म जो भरने जो है अभी शुरू नहीं हुए हैं, लेकिन जल्दी इसके आवेदन फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे। जब भी आवेदन फॉर्म भरने शुरू होंगे हम आपको सबसे पहले अपडेट कर देंगे। इसलिए दोस्तों आप लोग पहले हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करके जो है रख लीजिएगा और जैसी वीडियो आएगी आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों ये तो बात हुई इस योजना की, लेकिन दोस्तों अगर आपको अभी अभी तुरंत लोन चाहिए तो एक और दोस्तों आइडिया है जिसके माध्यम से आपको हाथों हाथ सरकार लोन दे सकती है। दोस्तों यहाँ पर इसके लिए आप लोग गूगल में जाकर क्रिप्टोपुर सर्च करके इस वेबसाइट पर आ जाइए। फिर यहाँ पर दोस्तों आप लोग जो है सर्च बार में लोन टाइप करके कई सारी आपके सामने पोस्टें आ जाएगी और इसी में आपको फॉर्म मिलेगा, हाथों हाथ फॉर्म भर सकते हैं और तुरंत लोन मिल जाएगा। और वो सारी योजना लागू हो चुकी है देश में और जिसमें जिसमें लाखों लोगों ने फॉर्म भी भर रखे हैं। तो दोस्तों आप लोग वहां पर जाकर सर्च कर सकते हैं। अगर सर्च नहीं होता है तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दिया गया है, वहां से दोस्तों आप लोग जा सकते हैं और सर्च करके लोन ले सकते हैं। तो दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और कमेंट करके कुछ और जानकारी भी बता सकते हैं।